@Yatra4U channel पर मैं vipintiwari आप सभी का स्वागत करता हूँ। यात्राओं की इस श्रृंखला में आज मैं बहुत ही एक खास और रहस्यमय मंदिर की यात्रा लेकर आया हूँ। वैसे तो uttarakhand में कई छिपे हुए रत्न हैं और उनमें एक रत्न है kasar devi uttarakhand. तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके मुझे प्रोत्साहित करें। तो चलिए वीडियो आरंभ करते हैं। यात्रा kasar devi uttarakhand. kasar devi uttarakhand के almora के पास एक गांव है। ये kasar devi को समर्पित एक देवी मंदिर के लिए जाना जाता है। यहाँ पहुँचने के लिए तीन रास्ते हैं। यदि हम बाई एयर आना चाहते हैं तो almora का सबसे निकटतम हवाई अड्डा पंतनगर में है, जो almora से लगभग एक सौ सत्ताईस किलोमीटर की दूरी पर है। और अगर हम ट्रेन द्वारा आना चाहते हैं तो निकटतम रेलवे स्टेशन kathgodam है, जो करीब एक सौ पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। kathgodam बड़े-बड़े शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। और यदि आप सड़क मार्ग से आना चाहते हैं तो kasar devi सड़क नेटवर्क के माध्यम से बहुत ही अच्छी तरह जुड़ा हुआ है। सड़क नेटवर्क सबसे अच्छा और आसानी से उपलब्ध परिवहन विकल्प है। आप या तो kasar devi के लिए ड्राइव करके आ सकते हैं अपनी गाड़ी से, या एक टैक्सी किराए पर लेकर आप kasar devi पहुंच सकते हैं। kasar devi almora से नौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। kasar devi गांव बहुत ही छोटा है, तो यहाँ पार्किंग की कोई व्यवस्था नहीं है। आप यहाँ थोड़ी सी जगह है, वहीं पे गाड़ी पार्क करके सीढ़ियों द्वारा मंदिर तक पहुँच सकते हैं। यह मंदिर जाने का मुख्य द्वार है। यहाँ से ही सीढ़ियाँ स्टार्ट होती हैं और ये लगभग सौ सीढ़ियाँ हैं जिसको चढ़कर हम मंदिर तक पहुँच सकते हैं। uttarakhand के शांत कुमाऊं क्षेत्र में स्थित kasar devi एक शांत और बहुत ही छोटा सा गांव है, जहां अब शांति और सुकून की तलाश में लोग अक्सर आते हैं। ये समुद्र तल से लगभग दो हज़ार एक सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ये रहस्यमय गांव हिमालय के लुभावने दृश्य प्रस्तुत करता है और वहाँ की शांति बिल्कुल जादुई है। kasar devi सिर्फ नक्शे पर ही एक स्थान नहीं है, बल्कि ये लोगों के लिए आज एक चुंबकीय आकर्षण और अपार सकारात्मक ऊर्जाओं के कारण एक आध्यात्मिक आश्रय स्थल भी है। kasar devi अपने चुंबकीय आकर्षण के लिए प्रसिद्ध है, जो सदियों से दूर दूर से पर्यटकों को अपनी ओर खींचता रहा है। चुंबकीय खिंचाव को अक्सर एक अद्वितीय ऊर्जा क्षेत्र या लाइनों की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है, जो इस क्षेत्र में प्रतिच्छेद करती हैं। जबकि कुछ लोगों का मानना है कि चुंबकीय खिंचाव kasar devi को समर्पित प्राचीन मंदिर के कारण है, जो ग्रामीणों द्वारा पूजी जाने वाली एक स्थानीय देवी है। जबकि अन्य का कहना है कि क्षेत्र की भूगर्भीय संरचना एक रहस्यमय शक्ति को योगदान प्रदान करती है।
kasar devi के चुंबकीय आकर्षण ने कई प्रसिद्ध लोगों को यहाँ आकर्षित किया है, जैसे यूनाइटेड किंगडम से लेकर uttarakhand की पहाड़ियों तक। kasar devi उन लोगों के लिए एक चुंबक का काम कर रहा है जो अपने जीवन में शांति और सुकून चाहते हैं। kasar devi में शांति पाने वाले उल्लेखनीय आगंतुकों में Swami Vivekananda, Bob Dylan, D H Lawrence आदि नाम शामिल हैं। वास्तव में ये भी कहा जाता है कि स्वामी विवेकानंद जी ने बहुत लंबे समय तक kasar devi की एक गुफा में ध्यान लगाया था। आज की भाग दौड़ भरी दुनिया में जहां शोर और ध्यान भटकाना जीवन का हिस्सा बन गया है, kasar devi शांति का एक बहुत ही मुख्य स्थल है। शहरी जीवन की भागदौड़ से दूर ये गांव लगभग एक ऐसी जगह पर है जहां कोई आराम कर सकता है, तरोताज़ा हो सकता है और प्रकृति से जुड़ सकता है। चाहे जंगल में देवदार के पेड़ों के बीच टहलना हो या मंदिर के पास बैठकर गहन ध्यान लगाना हो, kasar devi सरल और सुंदर है।
सर्वशक्तिमयी सर्वमंगला सत्यतिप्रदा सर्वेश्वरी सर्वमयी सर्वमन्त्रस्वरूपिणी सर्वयन्त्रात्मिका सर्वतन्त्ररूपा।
मंदिर की संरचना की तारीखें दो शताब्दी सीई की हैं। 1890 के दशक में स्वामी विवेकानंद ने kasar devi का दौरा किया और कई पश्चिमी साधक सुनीता बाबा, अल्फ्रेड सोरेनसेन और लामा अनागारिक गोविंदा यहाँ आ चुके हैं। 1960 और 1970 के दशक में हिप्पी आंदोलन के दौरान ये एक लोकप्रिय स्थान बन गया था, जो गांव के बाहर क्रैंक रिज के लिए भी जाना जाता है और घरेलू और विदेशी दोनों ही ट्रैकर्स और पर्यटकों को आकर्षित करता रहा। यहाँ से चारों ओर बहुत ही खूबसूरत हिमालय व्यू दिखता है। विशेष रूप से नंदा देवी और त्रिशूल के शानदार दृश्यों के लिए ये लोकप्रिय है। डूबते सूरज को इन बर्फ़ की ढकी चोटियों को लाल और सुनहरे रंग के देखते हुए आप इसे पहाड़ी पर कहीं से भी देख सकते हैं। सूर्योदय का सबसे अच्छा नज़ारा kasar devi mandir से ही देखा जा सकता है, जो उस समय शहर का केंद्र भी था। नीचे सड़क से मंदिर तक लगभग 100 सीढ़ियां हैं जो पहाड़ की चोटी तक जाती हैं, जहां पर ये मंदिर स्थित है। पास में ही स्वामी विवेकानंद की चट्टान है, जहां माना जाता है कि स्वामी विवेकानंद ने ध्यान किया था।
अब मैं आपको बताता हूँ कि ये मंदिर को क्या चीज़ खास बनाती है। van allen belt में पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो अंतरिक्ष में हजारों किलोमीटर तक फैला हुआ है। पृथ्वी के बारे में कहा जाता है कि ये केवल पूरी पृथ्वी पर तीन स्थान में ही van allen belt प्रभाव की शक्ति है। एक है माचू पिचू, दूसरा है स्टोनहेंज और तीसरा कसार देवी है। इसलिए हम जान सकते हैं कि कसार देवी की क्या भूमिका या कीमत है। कसार देवी मंदिर परिसर में जीपीएस 8, kasar devi जीपीएस 8 वो पॉइंट है जिसके बारे में अमेरिका की संस्था नासा ने ग्रेविटी पॉइंट के बारे में बताया है। मुख्य मंदिर के द्वार के बाईं ओर नासा द्वारा ये स्थान चिन्हित किया हुआ है और उस पर लिखा है जीपीएस 8। इस मंदिर का निर्माण लगभग दूसरी शताब्दी में किया गया था। इसके बाद से ही ये मंदिर ध्यान और साधना का प्रमुख केंद्र बन गया है, क्योंकि इस मंदिर के आसपास का पूरा क्षेत्र van allen belt है। इसके अलावा इस मंदिर में महान भारतीय सन्यासी स्वामी विवेकानंद ने ध्यान किया था। अगर आपको शांति पसंद है तो आप इस मंदिर के दर्शन जरूर करने आएँ। यकीनन ये जगह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। कसार देवी uttarakhand में almora के निकट एक गांव है। ये कसार देवी मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। कसार देवी का गांव हमेशा से कविता, संगीत और कला का केंद्र रहा है। डी एच लॉरेंस और अर्ल ब्रूस्टर जैसे लेखकों और चित्रकारों से लेकर सुनयनता और स्वामी विवेकानंद जैसे दार्शनिकों और एनएल गिन्सबर्ग जैसे कवियों तक कसार देवी ने दुनिया भर के लोगों को आकर्षित किया है और फिर भी हाल के दिनों तक छाया में रहा है। इसका बहुत सारा आकर्षण इस विश्वास से उपजा है कि इसे पृथ्वी के चारों ओर van allen belt में के अंतराल के माध्यम से वही ब्रह्मांडीय ऊर्जा प्राप्त होती है जो माचू पिचू और स्टोनहेंज जैसी जगहों से प्राप्त होती है। इसके बारे में अमेरिका की संस्था नासा ने ग्रेविटी पॉइंट के बारे में बताया है। जो लोग आंतरिक शांति और एकांत की तलाश में हैं उनके लिए कसार देवी एक बहुत ही आदर्श जगह है। हिमालय और के कसार देवी के मंदिर से घिरा ये स्थान, जहां लोग ध्यान लगाने और ध्यान में रहने के लिए आते हैं, कई लोगों के लिए आदर्श स्थान बन चुका है। कई आगंतुक कसार देवी के पास क्रैंक रिज को देखने के लिए भी आती हैं, जो एक प्राकृतिक रंगभूमि है जो अपने वाता शांत वातावरण और इस स्थान के चारों ओर फैली ब्रह्मांडीय ऊर्जा के लिए जाना जाता है। यहाँ के लोगों की ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर को लेकर ये माना जाता है कि इस मंदिर में प्राचीन समय में माँ देवी खुद अवतरित हुई थी। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि ये मंदिर एक चुंबकीय शक्तियों से समृद्ध है।
प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा यानी नवंबर से लेकर दिसंबर तक यहाँ kasar devi में बहुत बड़ा मेला लगता है, जहाँ दूर दूर से भक्त लोग इस मेले का हिस्सा बनते हैं। यहाँ आने के लिए बेस्ट टाइम जो है वो मार्च से जून और सितंबर से नवंबर तक का है। इस दौरान आप कभी भी यहाँ पहुँच सकते हैं आसानी से।
रहने का और खाने पीने का इंतजाम हम almora में ही करें तो बेटर है, क्योंकि वहाँ बहुत सारी ऑप्शंस मिल जाएंगी। रहने के लिए हर प्रकार के होटल मिल जाएंगे, खाने में भी आपको मनचाहा खाना मिल सकता है।
मैं अभी स्वयं इसी मंदिर पर होकर आया हूँ और मैं पहली बार गया था और मेरा अनुभव भी कुछ ऐसा ही है कि यहाँ पर कोई अदृश्य शक्ति अवश्य है जो हमारे मन, हमारे दिमाग को एकदम शांत कर देती है। हमारे मन में कोई विचार नहीं आता और ऐसे लगता है पूरे शरीर के अंदर एक नई ऊर्जा भरती चली जा रही है। ये मेरा स्वयं का अनुभव है। kasar devi mandir को van allen belt और kasar devi mandir का चुंबकीय आकर्षण इसे और ज़्यादा शक्तिशाली बना देता है। kasar devi mandir की वीडियो आज यहीं तक। कृपया वीडियो को लाइक, शेयर व कमेंट अवश्य करें और यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को पुश करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें और मुझे प्रोत्साहित करें ताकि मैं नई-नई जगहों की नई-नई वीडियो आप तक प्रस्तुत करता रहूं। धन्यवाद।